Good morning children. Today I am going to teach you again more about me, chapter 1 in EVS. आप लोग को चैप्टर वन में मोर अबाउट मी मैंने पहले भी पढ़ाया है और आज फिर से आप इसको बनाओगे। आप लोग के पास बुक है ना? पहले आपके पास बुक नहीं था तो हमने कॉपी में लिखा था, अब आप लोग के पास बुक आ गया है तो उस बुक में आप लोग को लिखना है। This is how I look paste your picture here यहाँ पर आपको अपना फ़ोटो चिपकाना है, ठीक है? फ़ोटो चिपकाने के बाद आपको अपना यहाँ पे नाम लिखना है। My name is whatever you name I am dash years old how many years you old and what in which class you read I study in class one the name of my school is doctor D RAM D V public school इस तरह से आपको यहाँ पे फिल कर लेना है, ठीक है? उसके बाद अगर आप बॉय हो if you are boy then colour the picture of boy and if you are girl then colour the picture of girl यहाँ पर कलर द राइट पिक्चर लिखा हुआ है, आप अगर बॉय हो तो बॉय के पिक्चर को कलर करोगे, गर्ल हो तो गर्ल के पिक्चर को कलर करोगे, ठीक है? उसके बाद पेज नंबर टू में आप यहाँ देख सकते हो, डिफरेंट बॉडी फीचर्स के बारे में बताया गया है। वी ऑल लुक डिफरेंट हम लोग अलग अलग दिखते हैं ना, कोई बच्चा है वो बड़ा है, कोई बच्चा छोटा है, इस तरह से यहाँ पर रवि है जो कि बड़ा है और इसकी सिस्टर जो है वो छोटी है। तो हम लोग को डिफरेंस इसमें से पता करना है, क्या है इस दोनों में डिफरेंस। पहला डिफरेंस है Ravi is tall and the baby is short. Ravi बड़ा है तो रवि को टॉल हम लोग बोल रहे हैं और बेबी छोटी है तो उसको शॉर्ट बोल रहे हैं। यहाँ पे अपोजिट हो गया टॉल का short. Ravi weight is more, Ravi का वेट ज़्यादा है क्योंकि रवि बड़ा है और बेबी का वेट कितना है, कम है। बेबी वेट इज़ लेस क्योंकि ये छोटी है। Ravi has ten, Ravi has teeth but the baby has no teeth. Ravi के पास दांत है और बेबी के पास दांत नहीं है। आप लोग देखिए ना, छोटे बच्चे के पास दांत नहीं होता है, बड़े बच्चे के पास होता है, धीरे धीरे दांत उसको आता है, ठीक है। तो यहाँ पे तीथ इसके पास है और इसके पास तीथ नहीं है। तो हम लोग ने अलग अलग बॉडी फीचर्स पढ़ा। रवि लंबा है, इसका वेट ज़्यादा है, इसके पास तीथ है, बेबी के पास तीथ नहीं है, इसका वेट कम है और ये छोटी है। उसी तरह से आपको यहाँ पर लिखना है find out how you have changed. अब आप भी जब जन्म लिए होंगे व्हेन बॉर्न, तब आपका वेट क्या था और अभी आपका वेट क्या है। बॉर्न का मतलब जब आपने जन्म लिया था। हाइट अभी आपकी क्या है और तब हाइट आपकी और अभी आपकी हाइट क्या है। नंबर ऑफ टीथ जब आपने बॉर्न किया था क्या था और अभी क्या, अभी क्या है, तो इसको आप यहाँ पे फील कर लोगे, ठीक है। इस तरह से पेज नंबर वन, वन और टू आप लोग फिल कर लोगे EVS में। फिर अगले दिन हम आगे का चैप्टर में फिल करने के लिए बताएंगे, ठीक है। Thank you.